हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं hemisphere properties इंडिया लिमिटेड की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ये वही पुराना चार्ट है जो लास्ट मैंने पहले भी आपको डिस्कस करा था और उस टाइम अपन ने जब स्टॉक को पकड़ा था तो ये कुछ लेवल था अपना स्टॉक को पकड़ने का। मैंने कहा था ये लेवल क्रॉस करेगा तो सही निकलेगा। ऊपर भी मैंने हर्डल फेस करके आपको बताया था कि यहाँ इस लेवल पर हर्डल फेस होगा आपको। ये लेवल ऑलरेडी शेयर किया था, एग्जैक्ट यहीं से रिवर्सल आए, फिर स्टॉक में रिवर्सल के बाद फिर ये वाला एक बायर्स का जोन बना है, ये इनके बायर्स का जोन है बिकॉज यहीं से बुलिश मोमेंटम तब दिखा था, यहीं से बुलिश हुआ था और अभी भी देखोगे यहीं से फिर बुलिश हुआ, इसके बाद फिर गिरा। ये ट्वेल्थ सितंबर को आप देखोगे इन्फ्लेशन डेटा आना था तो गिरा था स्टॉक, फिर यहीं से फिर एक और स्टॉक ने रिकवरी करी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके और फिर अभी भी बुलिश मोमेंटम पर ही चल रहा है स्टॉक को। थोड़ी सी रिजेक्शन फेस देखने को मिल रहे हैं। तो अगर वन आर टी एफ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेलर्स का एरिया दिखेगा, but one R T F पे सेलर्स उतना एक्टिव कम ही रहेंगे because one day T F का ज़्यादा मायने रखता है। तो ये लेवल ब्रेक होते ही आप देखोगे स्टॉक यहाँ तक पहुँचेगा। तो यहाँ जब स्टॉक पहुँचेगा तो फिर आप देखोगे सेलर्स फिर से एक्टिव होंगे और सेलर्स जिस लेवल से एक्टिव होंगे तो वो ये लेवल होगा जैसे यहाँ हुए थे ऐसे ही ऑलरेडी यहाँ भी अगर एक बार लेवल आपको देखने को मिलेगा। तो स्टॉक जब गिरेगा तो वो कुछ ऐसे बढ़ के यहाँ तक आ सकता है, ये एक रेंज बना सकता है और यहीं से फिर स्टॉक को एक बुलिश मोमेंटम देखने को मिलेगा। और ये आपका ब्रेकआउट के अराउंड होगा स्टॉक। 126 का अगर ब्रेकआउट स्टॉक को मिल जाता है तो फिर आपको जो target होंगे 130 एंड 135 के अराउंड टारगेट्स आपके ईजिली देखने को मिलेंगे। लेवल्स आपके सामने हैं और दोनों ही लेवल क्लियर हैं, ये वाला लेवल और नीचे का लेवल भी, दोनों ही लेवल ऐसे ही चलने वाले हैं। फॉल करेगा तो ये लेवल देखेगा, उसके नीचे जाएगा तो ये इस लेवल तक आएगा। ऐसे स्टॉक चलने वाला है बिकॉज ट्रेंड लाइन के ऊपर चला गया स्टॉक तो सपोर्ट ले ही लिया स्टॉक ने और ऐसे ही बुलिश मोमेंटम रहेगा। ऊपर की तरफ बात कर लें तो स्टॉक के जो लेवल्स जो टारगेट्स निकल के आएंगे 135 मान के चल सकते हैं फिलहाल के लिए आप। 135 के बाद स्टॉक फिर वन थर्ड वन फिफ्टी के अराउंड ऐसे जाएगा। तो दो लेवल्स आपको यहाँ दिखा देता हूँ मैं, एक लेवल यहाँ तक जाएगा आपका, फर्दर इसके बाद जब और ऊपर जाएगा तो वो फिर आपके यहाँ कहीं निकल के आएंगे। तो ऐसे आपका चलने वाला है स्टॉक और सिंपल है, ज़्यादा कोई बड़ी कहानी नहीं है स्टॉक में कि बहुत ज़्यादा आपको दिमाग लगाना है। बस आपने लेवल्स यहाँ से पकड़ लिया स्टॉक तो यहीं थोड़ा कंसोलिडेट करके अब निकलेगा। अच्छा ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले ही लिया है, यहाँ पे सपोर्ट ले ही रहा है, तो बस आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस फॉलो करने हैं, स्टॉक सही चल रहा है और अपनी दिशा में ही जा रहा है। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.